नमस्ते टू ऑल ऑफ यू. आज की इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम जिस पोएम को कवर करेंगे उसका नाम है ecology. Ecology by A K Ramanujan. चलिए स्टार्ट करते हैं इस पोएम की समरी देखेंगे सबसे पहले और फिर हम इसकी एनालिसिस भी करेंगे। The poem Ecology by A K Ramanujan is about son's devotion to her mother and her devotion to ecology that creates a kind of conflict between the two. ये जो पोएम है ये एक माँ और बेटे के बीच की पोएम है। इनमें माँ और बेटे ही बात करते हैं आपस में और ये पोएम दिखाती है कि कैसे जो बेटा है अपनी माँ के प्रति बहुत डिवोटेड है और उसकी माँ जो है वो ecology के लिए बहुत डिवोटेड है। Ecology मीन्स होता है हमारे आसपास की वातावरण और पारिस्थितिकी है जिसमें हर चीज़ आती है, animals, birds, plants and all of things, पारिस्थिति, ecology. ओके, तो एक तरह से हम नेचर कह सकते हैं उन्हें, ecology, nature. In a nutshell, और हम देखते हैं कि छोटे रूप में हम जब देखते हैं कि the poet's mother gets severe migraine pain because of red champak trees pollens. अब जो एक चंपक ट्रीज हैं उसके जो पॉलिन्स हैं, छोटे छोटे येलो कलर के जो उसके परागण वगैरह हम जो देखते हैं कि पेड़ों में लगते हैं और वो फिर हवा में उड़ते रहते हैं, तो उसकी वजह से जो है पोएट्स की मदर को माइग्रेन होता है, उससे उन्हें एलर्जी है और बहुत ज़्यादा उसकी स्मेल से जो पॉलिन्स है येलो येलो कलर के, उससे उसकी मदर को, पोएट की मदर को बहुत ज़्यादा दिक्कत है। The poet wants to cut the tree. जो पोएट है उस वो चाहता है कि वो पो-, वो जो चंपक ट्रीज हैं उन्हें कट कर दे। His mother stops him, उसकी मदर उसे रोकती है ये करने से, doing so because of her religious, emotional and sentiments for the tree. लेकिन उसकी माँ की अपनी धार्मिक भावनाओं के कारण, अपने कुछ उसके हृदय में उस पेड़ के लिए बहुत भावनाएँ हैं, उसके कारण वो अपने बेटे को, अ, पेड़ काटने से रोकती है। The poem can be read either as a single sentence और इन स्टैंजास। तो जो पोएम है हम उन्हें एक सिंगल सेंटेंस के रूप में भी, एक सिंगल स्टैंजा के रूप में भी पढ़ सकते हैं। यहाँ पे कोई राइम स्कीम यूज़ नहीं की गई है। पीछे जो राइम स्कीम होती है जिसे सेम वर्ड से वो ख़त्म, मतलब जो राइम लगती है वो नहीं है, एकदम सिंपल पोएम है। The poet use a number of literary device, बहुत सारे लिटरेरी डिवाइस यूज़ किए गए हैं। जब हम पोएम खुद पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है बहुत सारे कंपैरिजन की गई है यहाँ पे, like metaphor, personification and simile, ये सब टाइप के लिटरेरी डिवाइस यहाँ पे पोएट ने यूज़ किए हैं इस पोएम के अंदर। I have one minute okay I have divided this poem into two main parts अब मैंने इस पोएम को दो मेन पार्ट्स में डिवाइड किया, अब देखते हैं आगे चलिए। The poet says that the poet says that for for a number of years during every first rain मतलब जैसे ही फ़र्स्ट रेन होने लगती है every year probably the beginning of summer season मतलब जैसे ही समर सीज़न स्टार्ट होता है तो वो क्या देखता है? He finds his mother suffering from blinding migraine एक अंधा मतलब बहुत अंधा का यहाँ पे मतलब है कि असहनीय ओके अनबियरेबल फीवर एक माइग्रेन उसकी मम्मी को आता है हर बारिश पहली बारिश से पहले और या फिर हम कह सकते हैं समर स्टार्ट होने से पहले। और ऐसा क्यों होता है? Because of three red champak trees which are a mile away from the poet house क्योंकि एक माइल के पास ही जो है रेड चंपक ट्री होते हैं, तीन उनके वजह से पोएट की मदर को ऐसी सफरिंग करनी पड़ती है ब्लाइंड माइग्रेन से, बहुत खतरनाक। ड्यूरिंग द समर सीज़न अब समर सीज़न के दौरान the champak trees flowers bloom which then release अब जो चंपक ट्रीज है वो ब्लूम करते हैं मतलब लहराते हैं पेड़ और येलो पॉलिन ग्रेन्स को हवा में छोड़ देते हैं, वो अपनी पोलिन ग्रेन्स होती है जो छोटे छोटे येलो कलर के बहुत सारे होते हैं पेड़ों के अंदर in the air which according to the poet और पोएट उन्हें कहता है स्प्रेड लाइक क्लाउड्स अब जैसे बादल छा जाते हैं throughout the street on it वैसे ही जो ये पोलन ग्रेन है, ये पूरे सड़कों पर जैसे ही हवा चलती है तो वैसे ही पूरे सड़कों पर फैल जाते हैं, जैसे क्लाउड कैसे घिर जाते हैं आकाश में वैसे ही। Words throughout the area और सारे एरिया में ये जो येलो कलर के पोलन ग्रेन्स है छोटे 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 छोटे, वो पूरे फैल जाते हैं। In a nutshell the poets हम संक्षेप में फिर से देखेंगे कि the poet's mother gets her migraine pain because of red champak tree और जैसे ही वो फैलते हैं फिर से जो मदर है, उसे जो है माइग्रेन का दर्द शुरू हो जाता है। The pollen grains remains suspended in the air and thus do not allow the wind to get pure. अब जो ये पोलन ग्रेन की वजह से ये क्या करती है, एयर को शुद्ध नहीं होने देती है, उसे अशुद्ध बना के रख देती है। पूरे हवा में जब ये फैल जाएँगे, उसकी स्मेल से यहाँ पे पोएट कह रहा है, पूरा एक अशुद्ध वातावरण सा छा जाता है जैसे ये पोलन ग्रेन उड़ना स्टार्ट होते हैं। It remains filled with their fragrance और पूरी जगह इसकी जो है खुशबू फैल जाती है। इन द नेक्स्ट लाइन अब नेक्स्ट लाइन में पोएट क्या कह रहा है? The poet says that no door can shut out कोई भी डोर जो है इसकी सुगंध को या फिर पोलन ग्रेन्स को आने से रोक नहीं सकता है घर के अंदर। Prevent the pollen from entering into their black pillared house अब उनका जो हाउस है वो ब्लैक पिलर्ड का है, इसलिए वो बता रहा है कि हमारे जो ब्लैक पिलर्ड हाउस है उसमें आने से कोई भी डोर कोई भी दरवाज़ा रोक नहीं सकता। According to the poet अब पोएट के अनुसार his house walls had ears अब उसकी जो हाउस वॉल है मतलब उसके घर की दीवारें हैं, उसके क्या क्या है? कान है आईज है स्केल्स है स्मेल्स है, ये सब चीज़ें हैं bone cracks nighty visiting voices सब कुछ है। यहाँ पे ना एक घर को बता दिया गया है एक तरह से पर्सोनिफिकेशन करके घर को एकदम ह्यूमन ह्यूमैनिटिक जो क्रिएचर बता दिया गया है कि वो सब कुछ है जो एक ह्यूमन के अंदर प्रेजेंट होते हैं and were porous like humans अब देखिए सब पोर्स नहीं होते का छिद्र, रोम छिद्र जो होते हैं, पूरे बॉडी से कंपैरिजन किया है। तो घर को वो फील होता है पूरा स्मेल एंड वगैरह उस पोलन ग्रेन का। The poet personifies the house saying that like us it is also suffering अब वो पोएट कहता है कि जैसे हम सफ़र कर रहे हैं इस पोलन ग्रेन से, बेचारा मेरा घर जिसके आँख, कान, नाक, यहाँ पे सब बता दिया गया स्केल स्मेल्स ये सब बेचारा मेरा घर भी सफ़र कर रहा होगा। ओके पोएट कह रहा है ब्लैक पिलर्ड हाउस उसका। So the poet personifies the house saying that suffering from the so bombar bombardment of pollen grains मतलब एक तरह से बमबारी हो रही है, बस आए जा रहे हैं। कहते हैं ना कि एक, एक साथ सारे पोलन ग्रेन्स आ रहे हैं तो उससे बहुत परेशान है उनका घर। That are coming inside it through the holes और छिद्रों से आ रहे हैं which are like the pores of human body अब ऐसा लग रहा है कि ह्यूमन बॉडी के जो रोम छिद्र है वो ऐसा ही मेरे घर में है और उससे ये पोलन ग्रेन्स एंटर किए जा रहे हैं फटाफट मतलब तुरंत ही, जैसे ही स्टार्ट होती है हवा चलनी वैसे ही। The poet finally tells this his mother poet अपनी मम्मा को फाइनली कहता है कि that he is going to cut the trees अब वो जा रहा है फाइनली कट करने के लिए ट्रीज को which flashes rage and anger अब उसे बहुत गुस्सा आ रहा है इन हर हेड अब उसे बहुत ज़्यादा अपने मस्तिष्क में जो पोएट को बहुत गुस्सा आ रहा है, वो देख रहा है कि उसकी मम्मा को किस प्रकार से rage anger in her head वो उसे गुस्सा आ रहा है अपनी मम्मी के जो चेहरे पे देखे हुए फुल ऑफ़ स्वेट अपने पसीने से भरे और पेन ड्यू टू माइग्रेन्स अब माइग्रेन के कारण उसकी मम्मी की जो हालत है, उसे देखकर पोएट को बहुत गुस्सा आ रहा है, वो सहन नहीं कर पा रहा है बिल्कुल भी। The poet compares her anger अब पोएट अपनी जो है एंगर को कंपेयर किससे कर रहा है? विथ ट्विस्टेड सिल्वर अब ट्विस्टेड सिल्वर विच ईदर मतलब नहीं होती क्या जब रस्सी जो होती है जिस पे हम कपड़े वगैरह कुछ सुखाते हैं, जो मुड़े हुए रहते हैं जिस पे हम अपने सॉक्स वगैरह सुखाते हैं तो वो ट्विस्ट सिल्वर वहाँ पे वो तार बंधी रहती है तो which either on the roof in the balcony या फिर बालकनी या फिर अपनी छत पे होती है तो उससे कंपेयर कर रहा है कि उससे इतना गुस्सा आ रहा है, वो चमक रही है वैसा, उसकी भी वैसी हालत हो रही है। Which is shining because of the wet knickers of her mother's grandchildren अपने जैसे अपने बेटे के बारे में बात कर रहा है कि ऐसा लग रहा है कि मेरी मम्मी के जो पोते पोती हैं ग्रैंड चिल्ड्रन हैं, उनके निकर्स उस पर वेट जो गीले निकर्स उस पर सुखाए हुए हैं और वो खुद एक अपने आप को विथ ट्विस्टेड सिल्वर से कंपेयर कर रहा है। ओके, प्रोबेबली हिज चिल्ड्रन वगैरह। दस लाइक द सिल्वर वायर, अपने अपने आप को सिल्वर वायर से कंपेयर करते हुए his mother's head is also twisted due to surf pain. जैसे सिल्वर वायर जो है वो किस तरह से घुमा हुआ है, उसी तरह उसका मदर का जो सर है वो भी घुमा हुआ है पूरा और पूरा दर्द कर रहा है, एकदम पेन को सहन कर रहा है। She tells the poet that the tree is as old as she. वो लेकिन वो तुरंत अपने बेटे को कहती है नहीं, जितना पुराने मैं हूँ उतना ही पुराना ये पेड़ है। It seeds was seeded by a passing birds. और पता है तुम्हें इसकी जो सीड है वो कहाँ से आया है? एक पासिंग बर्ड्स, उड़ती हुई चिड़िया ने प्रोविडेंशियल ड्रॉपिंग के कारण, मतलब उड़ती हुई चिड़िया ने कहीं से जो बीट वगैरह हम कहते हैं चिड़िया की, सो वो कोई ग्रेन लाकर कहीं पर छोड़ देती है, इस तरह से हम ले सकते हैं मीनिंग को, उसके वजह से आया है। A bird which is a sign of good omen. उसकी मम्मी कहती है कि जो बर्ड होती है वो बहुत ओमेन मतलब गुड, कुछ शुभ संकेत का साइन है। Drop the seeds of those plants, और कहीं से उस बर्ड ने वो सीड उठाया है और वो बीट वगैरह या फिर करके या फिर सीधा बीज को गिराकर ज़मीन में उस पेड़ की उत्पत्ति वहाँ से हुई है, ओरिजिन हुआ है उस पेड़ का, उन चंपक ट्रीज़ का। तो वो बोलती है बहुत ही शुभ संकेत है, इसे काटो मत। She believe that the bird seeded the plant so that a line, वो सोचती है कि उस बर्ड ने उसको प्लांट को सीड किया है, सीडेड किया है the plant so that a line of cousin, और in other words each new generation may be able to offer its basket full of annual flower of God. मतलब उसका ये मानना है कि ये जो पेड़ है इन्हें काटो मत, ये जो है वो सीडेड हुआ है, बर्ड ने उन्हें किया है, और किस लिए किया है ताकि उस पोएट के भाई वगैरह या फिर न्यू जनरेशन जो आने वाली है वो किसी बेटी के, उसके डॉटर की शादी में जो है बास्केट भर के गॉड को गिफ्ट करें उस फूलों की, इसलिए वो बस इतना दर्द सहन कर रही है। And this is for this she all prepare to bear the pain of migraines, इसलिए वो इतना सहन कर रही है। कहीं ना कहीं इसमें गॉड के लिए ये पेड़ बनाए गए हैं उनको गिफ्ट करने के लिए फ्लावर। ओके, अब एनालिसिस देखते हैं। The poet has tried to show the differences in views of peoples. अब पोएट इस पोएम के अंदर शो कर रहे हैं कि कैसे आज के जनरेशन और पुरानी जनरेशन ecology के लिए, अपनी पारिस्थितिकरण, अपनी वातावरण, अपनी नेचर के लिए जो आज की जनरेशन है वो बिल्कुल भी सजग नहीं है, बिल्कुल भी केयर नहीं है, एकदम केयर लेस है। और पुरानी महिला ओल्ड लेडी बता रही जो पोएट की मदर है वो कह रही है उसके अंदर कितने इमोशंस, मेमोरीज, बिलीफ्स वगैरह हैं, अटैच्ड है वो ecology से, वो बात यहाँ पे कही गई है। ओके, फॉर द पोएट, अब पोएट के लिए the red champak trees have no use. अब उसके लिए, पोएट के लिए कोई यूज़ नहीं है, लेकिन उसकी मदर ने कहा कि वो बेटी की शादी के अंदर गॉड को गिफ्ट करेगी, तो वो कहीं ना कहीं उसे अपने रीजंस बता रही है पेड़ को बचाए रखने के लिए। वो बता रही है, वो बहुत ही इमोशनली अटैच्ड है उससे वो पेड़, चंपक की trees. Their pollens polluted the air and thus the city. और वो पोएट कह रहा है ये क्या काम के हैं, ये जो पोलेंस है पॉल्यूट कर रहे हैं एयर को और सिटी को, स्ट्रीट्स को। They can not be prevented from entering the house, और ह्यूमन बॉडी के अंदर आने से और हाउस के अंदर आने से कोई रोक नहीं सकता है इन पॉलेंस को। तो वो पूरी तरह से हेचर नेचर दिखाया गया है यहाँ पे। और उसका the pollens are the cause of severe pain that his mother is suffering. अब ये पोलेंस क्या काम के हैं, ये तो मेरी मम्मी के जो है जो है सफ़र करवा रही हैं माइग्रेन से, बहुत ही ब्लाइंडिंग माइग्रेन से। As the poet has no emotional attach to the ecology on the trees और द ट्रीज, कोई भी अटैचमेंट नहीं है। He decided to cut them. तुरंत वो कट करने की बात कर रहा है, लेकिन उसकी मदर वहाँ पे उसे रोक रही है। On the other hand his mother perspective in is on contrary contrary to his views. अलग नेचर दिख रहा है उसकी मदर का। For her the tree is not just a tree, उसके लिए वो केवल एक पेड़ नहीं है बल्कि क्या है, गुड ओमेन है, शुभ संकेत है फॉर हर हाउस, अब उसके घर के लिए। It is the flowers of the red champak trees which she and other people offer to the gods. अब गॉड्स को ऑफर करते हैं लोग टू देयर डॉटर्स, अपनी अपनी बेटियों की शादी में या फिर कुछ शुभ कुछ पाने के लिए। सो, वो उसको अशुभ नहीं मानती है, ख़राब नहीं मानती, उसके लिए वो अपना छोटा सा बलिदान देने को तैयार है। This is why This is what makes her consider her suffering a small sacrifice which she is giving to the tree. अब वो थोड़ा सा सेक्रीफाइस करने को तैयार है सिर्फ और सिर्फ पेड़ के लिए। तो यहाँ पे बताया गया एक ओल्ड लेडी के अंदर अपनी और अपने नेचर की कितनी ज़्यादा रिस्पेक्ट है पेड़ के लिए, और ये पोएम बहुत अच्छी है।